अगर किसी व्यक्ति को इमरजेंसी के अंदर पासपोर्ट चाहिए तो क्या उसे वो पासपोर्ट मिल सकता है? जी हाँ दोस्तों, वो ऑनलाइन घर बैठे ही tatkal passport apply कर सकता है। अब ये tatkal passport मेडिकल इमरजेंसी या किसी छात्र को यानी कि स्टूडेंट को चाहिए या कोई बिजनेसमैन अप्लाई करता है तो यूजुअली ये सिर्फ उन्हीं व्यक्ति को मिल पाता है जिनको बहुत ज़्यादा इसकी ज़रूरत होती है। अब ये tatkal passport कैसा है, कैसे अप्लाई करना है, सारी बात मैं बताऊंगा। आगे बढ़ने से पहले अगर आपको केवाईसी डॉक्यूमेंट में कोई भी दिक्कत आ रही है तो प्लीज़ कमेंट में बताइए उसके बारे में। और देश के अंदर जो फ्रॉड किए जा रहे हैं उनकी वीडियोस देखनी है तो वो भी आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर ऑल टाइप्स ऑफ फ्रॉड्स के नाम से देख सकते हैं।
दोस्तों ये है वो ऑफिशियल वेबसाइट। यहाँ पर सबसे पहले आपको जो है न्यू रजिस्ट्रेशन पर जाना होगा और वहाँ से आपको ये जो फॉर्म दिखाई दे रहा है ये पूरा का पूरा फॉर्म आपको भरना होगा, चाहे इसमें passport office हो या गिवन नेम हो या सरनेम हो, डेट ऑफ बर्थ हो या do you want your login ID to be same as email ID, ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको भरनी होगी। लॉगिन आईडी आप कुछ भी बना सकते हैं, जैसे मैंने यहाँ पर कुछ बनाया हुआ है, आप भी अपने नाम के पीछे कोई भी अक्षर लिखकर password, confirm password, hint question आप सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे कि बस सिटी सेलेक्ट कर ली है, कल को आप पासवर्ड भूल गए तो आप यहाँ पर अपनी सिटी डाल के फिर से फॉरगेट करके इसको ठीक कर सकते हैं। उसके बाद नीचे आपको कैप्चा रजिस्टर पर क्लिक करना है। अब दोस्तों आईडी पासवर्ड आपके पास आ चुका है, लॉगिन कर लीजिए। लॉगिन करने के लिए ईमेल आईडी आपको डालनी है जिससे भी आपने ये बनाया है, आईडी और पासवर्ड। अब यहाँ पर पासवर्ड डालिए, कैप्चा डालिए, लॉगिन कीजिए। अब दोस्तों click here to fill application form पर क्लिक कीजिए। फिर यहाँ पर आपको फ्रेश पासपोर्ट, tatkal passport और 36 पेजेस पर क्लिक करना है और नेक्स्ट करना है। यहाँ पर आपको अपना जो है नाम, surname, gender, have you ever been known by other names, यहाँ नो करना है। डेट ऑफ बर्थ जो है आपको डाल देनी है। उसके बाद place of birth, place of birth के बाद यहाँ पर स्टेट, डिस्ट्रिक्ट, मैरिटल स्टेटस, ये सारी बेसिक डिटेल्स आपको डालनी है। उसके बाद चाहे सिटीजनशिप हो, जहाँ पर जैसे कि आपका बर्थ हुआ है आप वहाँ पर यहाँ पर डाल दीजिए। जैसे कि इंडिया में हुआ है तो बर्थ यहाँ कर दीजिए। उसके बाद आपको पैन, वोटर आईडी, ये सारी बेसिक डिटेल्स डालनी है। Employment type, either of your parent, education qualification, applicable for non CCR यहाँ पर नीचे दिया गया है, नो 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 कर दीजिए इस पर। एजुकेशन पर आपको जो है सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर विजिबल डिस्टिंग्विश मार्क, यहाँ पर अगर आपका कोई बॉडी पर वाटर मार्क है तो वो आपको यहाँ पर जो है लिखना है, अदरवाइज़ आप इसे ऐसे ही ब्लैंक रहने दीजिए। I agree यहाँ पर येस पर क्लिक कर दीजिए और उसके बाद नेक्स्ट पर जाइए।
अब यहाँ पर अपना फादर नेम, मदर नेम, उनका सर नेम और लीगल गार्जियन है तो वो डालिए। अगर आप माइनर है तो नीचे वाली डिटेल्स भी आपको भरनी होंगी, जैसे कि जो भी फादर नेम या लीगल लीगल गार्जियन है वो यहाँ पर डालना होगा, उसका पासपोर्ट नंबर डालना होगा, ऐसे ही मदर का डालना होगा। यहाँ पर नीचे दिया गया है नोट, ये डिटेल्स आप पढ़ सकते हैं। उसके बाद नीचे नेक्स्ट का ऑप्शन आएगा, उस पर क्लिक कर दीजिए। अब यहाँ पर आपको अपना प्रेजेंट एड्रेस सारा डिटेल्स यहाँ पर डालनी है और नेक्स्ट पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको इमरजेंसी कॉन्टैक्ट नंबर डालना है, जैसे नेम और address, mobile number, telephone number, email ID और नेक्स्ट पर क्लिक कर दे। यहाँ पर आपको अपने जो है पासपोर्ट की डिटेल्स डालनी है। अगर आपने पासपोर्ट के लिए पहले अप्लाई किया है, have you ever hold any passport, तो नो कर दीजिए। पासपोर्ट नंबर नहीं है, जीरो रखिए यहाँ पर। उसके बाद डेट ऑफ इशू, यहाँ पर कोई डिटेल्स नहीं आएगी और उसके बाद आपको नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। उसके बाद अगर आपके ऊपर कोई भी जो है कोर्ट से रिलेटेड इश्यूज़ हैं, मान लीजिए आप अगर क्रिमिनल आपका रिकॉर्ड रहा है तो आपको यहाँ पर येस करना होगा, अदरवाइज सारों में नो करना है। अब चाहे वो क्रिमिनल प्रोसीडिंग्स हो, कन्विक्टेड पाए गए हों कोर्ट से, या रिफ्यूज्ड पासपोर्ट हुआ हो, या ग्रांटेड फॉर सिटीजनशिप के लिए अगर आपने कहीं अप्लाई किया हो पहले, नहीं तो आप सब नेक्स्ट कर दीजिए, सारा नो नो करना है आपको यहाँ पर। अब दोस्तों यहाँ पर आपको अपने डॉक्यूमेंट सेलेक्ट करने हैं कि कौन-कौन से डॉक्यूमेंट आपको अपलोड करने हैं। बर्थ सर्टिफिकेट और आधार कार्ड मैंने यहाँ पर सिलेक्ट कर लिया है। जो डिक्लेरेशन यहाँ पर दिया गया है ये सिर्फ माइनर के केस में होगा। अगर आप जो है अठारह साल से ऊपर हैं तो अब आपको ये सिलेक्ट जो है नहीं करने हैं, अठारह साल से कम है तो ही सिलेक्ट करने हैं। अब दोस्तों फिर से आपको जो है अपना डॉक्यूमेंट अपलोड करने हैं। यहाँ पर जो यहाँ पर व्यू और सेव्ड एप्लीकेशन है, क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको ये जो दिखेगी। उसके बाद यहाँ पर आपको लिखा गया है प्रिंट करनी है एप्लीकेशन, अपलोड करने हैं डॉक्यूमेंट, या प्रिंट एप्लीकेशन रिसिप्ट जो आपने जो पेमेंट करी है ऑनलाइन उसकी। और उसके बाद जो है नीचे दिया गया है एंटर एनओसी या पीआईसी। तो दोस्तों आपने डॉक्यूमेंट अपलोड करने हैं, आप डॉक्यूमेंट पर क्लिक करें। अब यहाँ पर आप जो है जो भी डॉक्यूमेंट अटैच करना चाहते हैं वो यहाँ पर अटैच कर लें। जैसे एड्रेस प्रूफ में क्या आपको अटैच करना है, या आपको जो है आधार कार्ड आपको अटैच करना है, तो आप अपलोड करते जाएं जो भी डॉक्यूमेंट्स हैं।
आई होप दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छी लगेगी। वीडियो पसंद आई तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए।